दोस्तों, नॉर्थ अमेरिका में एक पक्षी की प्रजाति है जिसका नाम है टर्की। इसकी एक बहुत विचित्र आदत है। इनमें जो माएँ होती है, इनकी ममता एक चीप चीप की आवाज पे डिपेंड करती है जो उसके बच्चे निकालते हैं। वो अपने बच्चों को उनके उसी चीप चीप आवाज से पहचानती है। वो कैसे दिखते हैं, कैसे स्मेल करते हैं या छूने पे कैसे लगते हैं, उससे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर एक चूजा चीप चीप की आवाज निकाल रहा है तो वो उसे अपना ही बच्चा समझती है और उसका ख्याल रखती है। और वहीं अगर कोई उसका बच्चा चीप चीप की आवाज ना निकाले तो वो उसे इग्नोर कर देती है या कभी कभी मार भी डालती है। अभी रुकिए, एक और ताजुब की बात भी है। इसी चिड़िया का एक बहुत बड़ा दुश्मन है पोल कैट, बिल्ली की एक प्रजाति। नॉर्मली जब वो एक पोल कैट को देखती है तो वो गुस्से से आक्रामक हो जाती है, लेकिन एक बार उसके इस चीप चीप के रिस्पॉन्सिव आदत को परखने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें एक पोल कैट के पुतले के अंदर एक रिकॉर्डर डाला गया जिससे चीप चीप की आवाज आई। तो जानते हैं दोस्तों कि टर्की ने क्या किया? टर्की ने उस पोल कैट के अंदर से आ रही चीप चीप की आवाज को सुना और उसे भी अपना ही बच्चा समझ लिया और उसका ख्याल रखने लगी। लेकिन बाद में जैसे ही वो रिकॉर्डर बंद हो गया और उसके अंदर से चीप चीप की आवाज आनी बंद हो गई तो फिर से वो टर्की उस पोल कैट के लिए आक्रामक हो गई। अजीब बात है ना, कैसे उस पक्षी के लिए बाहरी सारी चीजें बेकार हो जाती और उसके लिए सिर्फ वो चीप चीप की आवाज ही उसे अपने बच्चों का पहचान देती है। आपको सुन के बड़ा अजीब लगेगा दोस्तों, लेकिन हम इंसान भी इस विचित्र पक्षी से ज्यादा कुछ अलग नहीं है। जी हाँ, ह्यूमन साइकोलॉजी के हिसाब से हम इंसान भी काफी चीजों के लिए सबकॉन्शियसली एक पर्टिकुलर वे में रिस्पॉन्ड करते हैं। कैसे, आपको जानकर हैरत होगी। लेकिन इस ज्ञान को जानने में आखिर हमारा क्या फायदा है? दोस्तों, लाइफ में बहुत बार ऐसे वक्त आते हैं जब हमें अपने फायदे के लिए किसी ना किसी को कन्विंस करने की जरूरत पड़ती है। प्रोडक्ट या सर्विस बेचना है तो कस्टमर्स को कन्विंस करो, अपने आइडियाज या अप्रोच को ऑफिस में आगे ले जाना है तो बॉस को कन्विंस करो, अपनी टीम को कन्विंस करो, अपने मनचाहा कॉलेज में एडमिशन चाहिए या अपना मनचाहा नौकरी करना है पेरेंट्स को कन्विंस करो, घर के खर्चे कम करने हैं अपने पार्टनर को कन्विंस करो। और भी बहुत अनगिनत मामलों में हमें कन्विंसिंग स्किल्स की जरूरत पड़ती है। इसीलिए आज हम ये देखेंगे दोस्तों कि दूसरों को कन्विंस करने के क्या-क्या इफेक्टिव तरीके हो सकते हैं। From the book Influence the Psychology of Persuasion by Robert B Cialdini. इस किताब में ऑथर ने आठ ऐसे तरीकों के बारे में बताया है जिसमें दुनिया के मैक्सिमम लोग बिना सोचे रिएक्ट करते हैं और इसीलिए ऐसे तरीके यूज करके उन्हें कन्विंस करना और भी ज्यादा आसान हो जाता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे एक बटन दबाने पे फैन चलता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इन तरीकों को जानते हैं। Book Insights में आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए। किताब यात्रा शुरू करते हैं। पहला प्रिंसिपल है कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल। दोस्तों गौर से देखिए उस ऊपर के लाइन को, काफी बड़ा लग रहा है ना ये, लेकिन अब बताइए, अब वही लाइन काफी छोटी लग रही होगी ना आपको, बट है तो वो वही लाइन। हम चीजों को कैसे देखते हैं इसका उसके आसपास की चीजों से बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। इसीलिए आपकी चीजों को आप दूसरों के सामने कैसे प्रेजेंट करते हो उसका उसके सामने वाले के परसेप्शन पे बहुत फर्क पड़ता है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। आप तीन अलग अलग बॉल में पानी लीजिए, पहले को बहुत गर्म करिए, दूसरे को नॉर्मल रखिए और तीसरे बॉल में फ्रिज से बर्फ डाल के उसे ठंडा कर दीजिए। अब अपना बायां हाथ फर्स्ट बॉल में डालिए, दायां हाथ थर्ड बॉल में डालिए और कुछ दस सेकंड तक दोनों में रखिए। फिर एक साथ दोनों हाथों को बाहर निकालकर सेकंड बॉल में डाल दीजिए। अब बताइए कैसा महसूस हो रहा है आपको? जो हाथ फर्स्ट बॉल में था अब सेकंड बॉल का पानी उसे ठंडा लग रहा होगा, लेकिन जो हाथ थर्ड बॉल में था उसे सेकंड बॉल का पानी गर्म लग रहा होगा, बट बॉल तो एक ही है। फिर दो अलग अलग एक्सपीरियंसेस कैसे? It's all about the difference कि आपने उसे एक्सपीरियंस करने से पहले कौन सी चीज एक्सपीरियंस की।
अब इस स्ट्रैटेजी का दूसरों को कन्विंस करने के लिए दुनिया में लोग कैसे कैसे यूज करते हैं, आइए देखते हैं। दोस्तों, सिड और हैरी का एक कपड़ों का दुकान था और जब भी वहां कोई नया कस्टमर आता था तो वो एक शानदार ट्रिक आजमाते थे। कस्टमर जब भी एक सूट ट्राई करके पसंद करता और फिर रेट पूछता तो सिड, जो कि दुकान के आगे बैठा रहता था, वो ऐसे बिहेव करता था जैसे उसे कम सुनाई देता है। इसलिए वो चिल्लाकर हैरी को पूछता, भाई ये फलाना सूट का रेट कितना है बताना। हैरी जो कि दुकान के अंदर रहता था और कपड़े लाकर देता था, वो अंदर से ही आवाज देता था, भाई आठ हजार। इस पे सिड बोलता था, अच्छा पांच हजार। और फिर कस्टमर को बोलता, जी पांच हजार। लेकिन कस्टमर ने तो सुना था कि उसने आठ हजार कहा था। कस्टमर को ये लगता कि अरे सूट का प्राइस तो आठ हजार है, बट क्योंकि इसे ठीक से सुनाई नहीं देता तो ये गलती से पांच हजार बोल रहा है, अपना क्या है तीन हजार का फायदा, जल्दी से ले लेते हैं बोल के ग्राहक खुश हो जाता था और उसे पांच हजार में खरीद लेता था। जबकि एक्चुअल में वो सूट की प्राइस होती थी चार हजार, बट कस्टमर ने पहले आठ हजार सुना, जिसके मुकाबले उसे पांच हजार कम लगा। अगर वो पहले ही पांच हजार सुनता तो जरूर नखरे करता। तो इसीलिए पहले के एक्सपीरियंस के हिसाब से कंपेयर करके उसे दूसरा वाला एक्सपीरियंस कम लगा। वैसे ही दोस्तों, एक और रियल एस्टेट सेल्समैन की कहानी है जो अपने कस्टमर्स को घर बेचा करता था। उसने भी यही स्ट्रेटेजी आजमाई थी। वो सबसे पहले अपने कस्टमर्स को कुछ पांच छह गंदे घर दिखाता था, जिससे कस्टमर्स का मोरल डाउन हो जाता था और उन्हें लगता था कि बस यही स्टैंडर्ड है। और फिर उसे जिस घर को एक्चुअली में बेचना होता था, पांच छह गंदे घरों के बाद वो उस घर को उनके सामने रख देता था। वो घर एक्चुअल में इतना शानदार तो नहीं होता था, लेकिन पिछले पांच छह गंदे घरों के कंपैरिजन में कस्टमर को वो घर काफी सही लगता था और वो एक राहत की सांस लेते थे और जल्दी ही उस घर को बिना ज्यादा नखरे किए खरीद लेते थे। दोस्तों, क्लॉथिंग स्टोर्स में भी सेल्समैन को यही सिखाया जाता है कि जब भी कोई कस्टमर अंदर आए तो वो उससे सबसे पहले महंगी चीजें बिकवाएं, जैसे कि कोई महंगा सूट। एक बार कस्टमर वो सूट ले ले, फिर उसके बाद वो छोटी मोटी चीजें बिकवाने की कोशिश करे, जैसे शर्ट, जूते या बेल्ट। ये बोल के कि ये सूट तो आप ले ही रहे हैं, इसके साथ ये शर्ट, ये जूता या बेल्ट भी ले लीजिए, बहुत अच्छा लगेगा इसके साथ। अब सूट लेने के बाद ग्राहक सोचता है कि इतने रुपए का सूट तो ले ही लिया, अभी छोटी मोटी चीजें ऐड करने से कितना ही फर्क पड़ेगा, बोल रहा है कि अच्छा लगेगा तो ले ही लेते हैं। तो बेसिकली कस्टमर ने कंपैरिजन किया और सूट के रुपए के मुकाबले उसे छोटी मोटी चीजों के प्राइसेस कम लगे और वो उस पर ज्यादा ध्यान ना देके उसे खरीद लेते थे। इसीलिए अगर आपको किसी को कुछ मनवाना है या बिकवाना है तो आप उस मेन चीज को दिखाने से पहले क्या दिखाते हो उस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि वो चीज ग्राहक को इजीली एक्सेप्ट होगी या नहीं।
दूसरा प्रिंसिपल, रीजन।
दोस्तों, जैसा हमने आर्ट ऑफ सेइंग नो की Book Summary में देखा था कि सिर्फ एक रीजन के लगाने से नो बोलना कितना ज्यादा जेन्युइन लगता है, यहाँ भी बस एक रीजन के लगाने से बात कहीं ज्यादा कन्विंसिंग लगती है। इसे चेक करने के लिए Harvard social psychologist Ellen Langer ने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था। इस एक्सपेरिमेंट में एक जेरोक्स मशीन के सामने जेरोक्स करवाने के लिए एक लंबी लाइन लगी हुई होती है, लेकिन वहां पर एक लड़का जाके बोलता है, एक्सक्यूज मी, मुझे पांच पेजेस जेरोक्स करने हैं, क्या मैं पहले जेरोक्स मशीन यूज कर सकता हूँ? इससे कुछ साठ लोगों ने काफी नखरे करने के बाद उसे आगे जाने दिया। लेकिन जब वही एक्सपेरिमेंट दोबारा दोहराया गया और अब एक अलग ही भीड़ के सामने उस लड़के ने जाके ये कहा, एक्सक्यूज मी, मुझे पांच पेजेस जेरोक्स करने हैं, क्या मैं पहले जेरोक्स मशीन का यूज कर लूं क्योंकि मैं बहुत जल्दी में हूं। ऐसे में 94% लोगों ने उसे बड़े आसानी से आगे जाने दे दिया। और सबसे ताज्जुब की बात तो यह है कि जो रीजन उसने दिया था कि क्योंकि मैं बहुत जल्दी में हूँ, ये कोई यूनिक रीजन भी नहीं था। सामने वाला ये बोल सकता था कि अरे हमें जल्दी नहीं है क्या, बट किसी ने भी क्वेश्चन नहीं किया। यही है ह्यूमन साइकोलॉजी। हमारा दिमाग सबकॉन्शियसली यही मानता है कि अगर कोई रीजन के साथ हमें कुछ मांग रहा है तो शायद जेन्युइन ही होगा। जब कोई रीजन नहीं देता तो हम अपने आप उस पर डाउट करने लगते हैं, और जब कोई खुद से रीजन दे देता है तो हमारा दिमाग ज्यादा सवाल नहीं करता। उस लाइन में भी सबको लगा कि हाँ ठीक है, उसे जल्दी है, जाने दो, अपना क्या ही है, कर लेंगे। तो इसीलिए जब भी आप किसी को कुछ मांग रहे हो तो उसमें रीजन लगाने की जरूर कोशिश करो।
तीसरा प्रिंसिपल है रेसिप्रोकेशन। दोस्तों, कैसा लगता है जब कोई आपको देख के स्माइल करता है? आप भी उसे अगली बार देखते ही स्माइल करते हो, है ना? कैसा लगता है जब आपको कोई नाम से बुलाता है और आपको रियलाइज होता है कि अरे यार, इसने नाम बताया तो था, भूल गया मैं, बुरा लगता है, है ना? दोस्तों, हम इंसान अंदर से ही ऐसे प्रोग्राम्ड है कि जब भी हमारे लिए कोई कुछ करता है तो हमारा उसके लिए रिएक्शन पॉजिटिव हो जाता है और हम भी अंदर से उसके लिए कुछ करना चाहते हैं। जब भी हमें कोई खुश करता है तो हम भी उसे खुश करना चाहते हैं। तो इसीलिए जब भी हमारे लिए कोई कुछ फेवर करता है तो उसके बाद अगर वो कुछ मांगे तो उसे मना करना काफी मुश्किल हो जाता है। इवन if आपको पता हो कि उसने जो फेवर किया वो कुछ फायदा निकालने के लिए ही किया, तब भी। ऑथर एक बार अपने ऑफिस के लिए निकल रहे थे, तभी उनकी गाड़ी बंद पड़ गई। कितनी कोशिश कर ली बट स्टार्ट ही नहीं हुई। तभी एक राह चलते लड़के ने उनकी हालत देखी और मदद करने आ पहुंचा। उसके हाथ लगाते ही थोड़ी ही देर में गाड़ी फट से स्टार्ट हो गई और ऑथर ने राहत की सांस ली। ऑथर ने लड़के को थैंक यू कहा, लड़के ने वेलकम बोला और अपने रास्ते निकल गया। करीब कुछ एक महीने बाद वही लड़के ने ऑथर के दरवाजे पे दस्तक दी। उसने उनसे कहा, क्या मैं आपका कार कुछ टाइम के लिए बोरो कर सकता हूँ? इमरजेंसी, मैं अपना कार ले लेता बट वो सर्विसिंग के लिए दिया हुआ है। लड़का दिखने में काफी कम उम्र का लग रहा था और ऑथर की गाड़ी एकदम नई थी, तो इसीलिए ऑथर थोड़े से हिचकिचाए जरूर, बट फिर उन्होंने उसे गाड़ी दे ही दी। आखिर उस लड़के ने मदद की थी उनकी, इतना तो बनता है। बाद में पता चला कि वह लड़का अंडर एज था और उसके पास तो गाड़ी चलाने की लाइसेंस भी नहीं थी। और जानते हैं ये बात कब पता चली? उसी रात को जब उस लड़के ने ऑथर को उनकी गाड़ी लौटाई जिसके चीथड़े उड़ चुके थे। बेचारे ऑथर ने उसके बाद कसम खाई, जिंदगी में किसी को चाय की पत्ती भी उधार में नहीं दूंगा, कार तो दूर की बात है। लेकिन हाँ, अगर आपको भी किसी से कोई फेवर चाहिए तो उनके लिए कुछ करो जरूर, बहुत चांसेस हैं कि आपका काम हो जाएगा। चौथा प्रिंसिपल, कमिटमेंट। दोस्तों, आपको एक खिलौनों की दुकान की कहानी सुनाता हूँ। आपको पता ही होगा कि खिलौनों की दुकान सिर्फ बच्चों की जिद पे चलती है। घर पे बैठा एक बच्चा जिद करता है और माँ बाप को खिलौने खरीद कर देने ही पड़ते हैं। और ये खिलौनों की दुकान उस शहर की सबसे बड़ी और मशहूर खिलौनों की दुकान थी। अब उस दुकान में क्रिसमस की छुट्टियों के दौरान तो बहुत ज्यादा भीड़ लगती थी और गजब की बिक्री होती थी, काफी ज्यादा मुनाफा होता था। लेकिन उसके बाद के कुछ महीनों में बिक्री बहुत ही ज्यादा घट जाती थी, क्योंकि ग्राहकों ने क्रिसमस की छुट्टियों में खिलौने खरीदने पे इतना ज्यादा खर्चा कर लिया होता है कि अब वो कुछ और महीनों तक दोबारा खिलौनों की तरफ देखना भी नहीं चाहते, कोई भी खर्चा खिलौनों पर तो नहीं करना चाहते। अब इसके लिए बेचारे वो दुकानदार क्या करते हैं, उनका मुनाफा अगले कुछ महीनों में घट ही जाता था, क्योंकि बच्चे तो खिलौनों के लिए हमेशा ही जिद करते हैं। टीवी पे कार्टून एडवर्टाइज देख के अपने पेरेंट्स को खिलौने खरीदने की जिद करते हैं। तो बच्चे तो प्रॉब्लम नहीं थे, वो तो हर महीने जिद करते हैं। प्रॉब्लम थे उनके माँ बाप, जो क्रिसमस में खर्चा करने के बाद कुछ महीनों तक अब खिलौनों पे खर्चा करना नहीं चाहते थे। तो अब उनको कैसे मनाए? तो जानते हैं दोस्तों, उस खिलौनों की दुकान ने क्या तरीका अपनाया। टीवी में क्रिसमस में आए नए खिलौनों की एडवर्टाइजमेंट देखकर बच्चा जिद करता है कि मुझे क्रिसमस में यही खिलौना गिफ्ट में चाहिए, और माँ बाप खिलौना खरीदने उस खिलौनों की दुकान में जा पहुंचते हैं। मगर उसके अगले साल से उस दुकान में जानबूझ के वो पर्टिकुलर खिलौना जिसका इस क्रिसमस में आने का सबको इंतजार था, उसे अंडर स्टॉक रखते हैं, यानी कि कम तादाद में रखते हैं और एक बहुत बड़ा अमाउंट पीछे छुपा के रख देते हैं। तो अब इस वजह से काफी माँ बाप अपने बच्चे को दिए वादे के अकॉर्डिंग क्रिसमस में खिलौनों की दुकान में जाते और उस नए खिलौने को ढूंढते जो उनके बच्चे ने टीवी एडवर्टाइजमेंट देखकर उनसे मांगा था और उन्होंने उसे क्रिसमस में देने का वादा किया था। अब वो खिलौना दुकान में नहीं मिलता, आउट ऑफ स्टॉक हो चुका होता है। लेकिन बच्चे को तो वादा किया है, कुछ तो लेना पड़ेगा वरना क्रिसमस खराब हो जाएगा उसका। तो वो फिर मजबूरन उसकी जगह वैसा ही कोई दूसरा खिलौना खरीद के ले जाते। अब क्रिसमस की बिक्री तो हो गई, लेकिन अब क्रिसमस के बाद उसके अगले कुछ महीनों में वो खिलौनों की दुकान अपने दुकान में वही खिलौना जो उन्होंने आउट ऑफ स्टॉक दिखाया था और पीछे छुपा दिया था, उसे अब लाके आगे रख देते थे। अब इससे बच्चे ये बोलते कि पापा आपने वादा किया था कि वो खिलौना लाके दोगे, दुकान में तो वो है, तो अब आप क्यों नहीं ला देते, ला दो ना। और क्योंकि माँ बाप ने कमिटमेंट दी थी तो मजबूरन उन्होंने अगले महीने फिर से उसी दुकान में जाकर वही खिलौना खरीदना पड़ता जिसका उन्होंने वादा किया था। तो इससे उस दुकान की बिक्री क्रिसमस में तो हाई रहती ही थी, उसके बाद के कुछ महीनों में भी डाउन नहीं होती थी। दोस्तों, अगर एक इंसान को आप किसी तरह कुछ करने के लिए कमिट करवा दो तो वो उसे जरूर करेगा, और अगर कमिटमेंट पब्लिक के सामने हुई हो फिर तो ना बोलने का सवाल ही नहीं उठता।
जो भी एक एक राउंड हारेगा उसको करना पड़ेगा एक simple dare. Once again one dance like your life depends on it.
दोस्तों, पब्लिक कमिटमेंट की तरह ही रिटन कमिटमेंट भी कमाल का असर करता है, यानी कि अगर किसी ने लिखित में कमिटमेंट दिया हो। प्रॉक्टर और गैम्बलर जैसे बड़े कंपनीज भी इसी स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं। जब भी उन्हें अपने किसी प्रोडक्ट के बिक्री को बढ़ाना होता है तो वो एक टेस्टिमोनियल कॉन्टेस्ट रखते हैं। अलग अलग शहरों में जाकर वो लोगों को फ्री में उस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने को कहते हैं और जीतने वाले को एक बड़ा इनाम भी देते हैं। लेकिन ऐसा करने में उनका क्या फायदा है? कॉन्टेस्ट फ्री में हो रहा है, करवाने में उनका खर्चा भी होता है और इनाम देने में भी खर्चा होता है, तो फायदा क्या है? फायदा यह है दोस्तों, उस कॉन्टेस्ट में हर पार्टिसिपेंट को एक शीट दिया जाता है जिसमें यह लिखा होता है कि मुझे ये फलाना प्रोडक्ट पसंद है क्योंकि, और इसके आगे उन्हें खुद ही भरना होता है कि वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल का प्रोडक्ट उन्हें आखिर क्यों पसंद है। भले ही लोगों को वो प्रोडक्ट पसंद ना हो, लेकिन कॉन्टेस्ट तो फ्री है और फ्री का इनाम मिल रहा है, क्या पता जीत जाए। इसी चक्कर में हर कोई उस प्रोडक्ट के बारे में खुद से पढ़ के आता था और तारीफों के पुल बांधता था। अब फायदा इससे ये होता था कि वो हर पार्टिसिपेंट जो उस प्रोडक्ट के फायदे के बारे में रिसर्च करता था और उसके बारे में जान लेता था, उसे पता भी नहीं चलता था, लेकिन वो बाद में खुद ही प्रोडक्ट का एक लॉयल कस्टमर बन जाता था। यही होता है दोस्तों रिटर्न कमिटमेंट, यानी कि लिखी हुई कमिटमेंट का कमाल। पांचवा प्रिंसिपल, सोशल प्रूफ। सब कर रहे हैं तो ठीक ही होगा। दोस्तों, क्या आपको कैंड लाफ्टर का कॉन्सेप्ट पता है? आपने काफी ऐसे कॉमेडी शोज देखे होंगे जिसमें बैकग्राउंड में एक नकली ऑडियंस की हंसी डाली जाती है।
And Leonard didn't want to work with you. Imagine that.
हम सबको पता है कि वो हंसी नकली है, लेकिन फिर भी रिसर्च ने बताया है कि लोगों को उसी हंसी की वजह से वही सीरीज या वही शो ज्यादा मजेदार लगती है। और कभी-कभी तो लोग कुछ गंदे जोक्स पर भी हंस लेते हैं जिस जिसमें शायद उन्हें नॉर्मली हंसी नहीं आती अगर बैकग्राउंड में वो नकली हंसी नहीं होती। एक्सपेरिमेंट और रिसर्च ने यह साबित किया है दोस्तों कि ऐसी नकली हंसी से लोगों को वो मटेरियल, वो शो या वो सीरीज कहीं ज्यादा फनी और मजेदार लगता है। लेकिन जब हमें पता है कि ये नकली है तब भी हम पर इसका इतना असर क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों, हमारा दिमाग भीड़ को फॉलो करने की आदत रखता है। जब भी एक इंसान का दिमाग ये देखता है कि कोई चीज एक भीड़ ले रही है या कर रही है तो वो उसे करने में संकोच नहीं करता। और ये नकली हंसी भी एक नकली भीड़ का अंदेशा देती है। सबकॉन्शियसली हमें ये लगता है कि ये कोई भीड़ है जो हंस रही है, और इसी एहसास की वजह से वो मटेरियल हमें नॉर्मल से ज्यादा फनी लगता है। इस भीड़ को फॉलो करने की हमारी आदत को लोगों ने कैसे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया है, आइए देखते हैं। दोस्तों, बार टेंडर नॉर्मली अपने टिप जार में पहले ही खुद से कुछ डॉलर डाल के रख देते हैं ताकि लोग उसमें पहले से ही कुछ पैसे डले हुए देखें और उन्हें लगे कि हाँ लोग तो दे ही रहे हैं तो मुझे भी दे देना चाहिए। रेस्टोरेंट में भी काफी लोग यही तरीका आजमाते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत बार टीवी एडवर्टाइजमेंट में भी एडवर्टाइजर्स ये बताते हैं कि हमारे प्रोडक्ट लार्ज सेलिंग है या फिर इतने पॉपुलेशन लोगों ने उसे खरीदा है। अमेज़न या फ्लिपकार्ट में आपने काफी प्रोडक्ट्स पर बेस्ट सेलर का टैग तो देखा ही होगा। यहाँ तक कि दोस्तों आपने यूट्यूब में भी काफी सारे ऐसे वीडियोस देखे होंगे जिसमें लिखा होता है this much views crossed for this video. ये तरीका लोगों को अट्रैक्ट करने का एक बहुत इफेक्टिव स्ट्रेटेजी है दोस्तों, आप भी जरूर करके देखिएगा। पापा पापा मैं पिकनिक जाऊं, सब जा रहे हैं। हम्म, पापा मैं ये हेयर कट कर लूं, सब कर रहे हैं। हम्म, पापा मैं टैटू बना लूं, सब बना रहे हैं। हम्म, पापा मैं अभी मालदीव्स घुमाऊं, सब जा रहे हैं। बेटा सुन, सब कुएं में कूदेंगे तो तू भी कूदेगा क्या? आ, हाँ। चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जानता हूँ सिर्फ़ पाँच हुए हैं, अभी भी तीन प्रिंसिपल्स बाकी। अगले Video अगर आपको ये किताब खरीदना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Video पसंद आया तो लाइक शेयर comment करें। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय।